प्यारे बच्चों नमस्कार। कक्षा 11 के जितने भी विद्यार्थी हम सभी के लिए लेकर के आ गए हैं सामान्य हिंदी का ये बोर्ड के जैसा model Paper. ये model Paper सेम बोर्ड के पैटर्न पर आधारित है। वार्षिक परीक्षा 2024 आपकी बिल्कुल आने वाली है, जनवरी में प्रस्तावित हैं। तो आइए इस पेपर को हल करते हैं और बहुत जोरदार तरीके से इसको शेयर कर दीजिएगा। यहां पर देखिएगा 3 घंटे 15 मिनट का समय है, 100 का पूर्णांक आपका होने वाला है। 15 मिनट पेपर पढ़ने के लिए होते हैं और दो खंड इसमें मिलेंगे आपको। दोनों खंडों के प्रश्न के उत्तर देना अनिवार्य है। पहले खंड का में दो भाग होंगे। खंड का में एक खंड का में सबसे पहले प्रश्न संख्या 1 और 2, यानी कि ये 10 प्रश्न आपके एम ऑब्जेक्टिव होंगे, एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव होंगे, यानी बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। 10 की 10 के दसों 10 नंबर के होंगे। 5 गद्य साहित्य के विकास से, 5 काव्य साहित्य के विकास से होंगे। अगर आपको पढ़ना है तो हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है और डिस्क्रिप्शन में भी मैं प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, तो आप जाकर के फुल सिलेबस आप पढ़ सकते हैं। यहां पर देखिएगा <clears throat> प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? सदल मिश्र, पंडित लल्लू लाल, इंशाअल्लाह खां, सदा सुखलाल। तो प्रेम सागर लल्लू लाल हैं, तो आपका ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। फिर आता है चंद्रकांता संतति के रचनाकार कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। अच्छा, ये रचना किस युग की है? चंद्रकांता और चंद्रकांता संतति, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग या छायावादोत्तर युग। तो चंद्रकांता संतति भारतेंदु युग की रचना है। फिर आती है बात गोरा बादल की कथा के लेखक कौन है? तो कवि गंग तो नहीं है, क्योंकि इन्होंने चंद छंद वर्णन की महिमा लिखी, और यहां पर जटमल है गोरा बादल की कथा के लेखक। और फिर आता है रसज्ञ रंजन। रसज्ञ रंजन के रचनाकार कौन है? रसज्ञ रंजन आप जानते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, और जो कि यहां पे ऑप्शन में नहीं है तो आप रसज्ञ रंजन महावीर प्रसाद द्विवेदी को लगा लीजिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी को रसज्ञ रंजन के साथ जोड़ लीजिएगा, इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है। तो घा का अन्य ऑप्शन हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। रसज्ञ रंजन सरस्वती पत्रिका के संपादक रहे हैं। अब सरस्वती पत्रिका एक ऐसी पत्रिका है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार यहां से सवाल पूछे जाते हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम आता है सरस्वती पत्रिका के संपादक में। प्रथम संपादक की अगर बात करें तो प्रथम बाबू श्याम सुंदर दास हैं, द्वितीय द्वितीय संपादक जो हैं वो आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी। लेकिन जब ऑप्शन में दोनों हैं तो आप महावीर लगाइए, चूंकि सर्व सर्वश्रेष्ठ और सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा समय तक इन्होंने ही इस पत्रिका का संपादन किया है, 1903 से 1920 तक। तो हम महावीर प्रसाद द्विवेदी के साथ जाएंगे, चूंकि श्याम सुंदर भी गलत नहीं होगा। ठीक है, फिर है काव्य साहित्य के विकास पर आधारित पांच प्रश्न। देखिए, वीरगाथा काल की विशेषता क्या है? वीरगाथा काल यानी जिसे हम आदिकाल कहते हैं, उसी को आचार्य शुक्ल जी ने वीरगाथा काल कहा और उसी को आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा। नारी का रूप सौंदर्य चित्रण, प्रकृति का चित्रण, युद्धों का सजीव वर्णन और मुक्तक काव्य। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, युद्धों का सजीव वर्णन वीरगाथा काल की विशेषता है। परशुराम की प्रतीक्षा किस कवि की कृति है? तो रामधारी सिंह दिनकर की परशुराम की प्रतीक्षा है। और अष्टछाप के कवियों का संबंध भक्ति काल की किस शाखा से है? तो अष्टछाप जो है कृष्ण भक्ति शाखा के कवि थे, जितने भी थे अष्टछाप में आठों कवि। चांद का मुंह टेढ़ा के रचनाकार कौन है? गजानन माधव मुक्ति बोध है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। रामचंद्रिका की रचना किसने की थी? रामचंद्रिका जिसे छंदों का अजायब घर कहा जाता है, केशवदास जिन्हें छंद, जिन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है, रामचंद्रिका की रचना केशवदास ने की थी, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब यहां पर है कि आचरण की सभ्यता का देश ही निराला है, उसमें न शारीरिक झगड़े हैं न मानसिक। तो व्याख्या इसकी समझिए कि सरदार पूर्ण सिंह जी कहते हैं कि जो आचरण की सभ्यता का जो देश है वो अनुपम है, अप्रतिम है, एकदम अलग है, क्योंकि उसमें उसमें भौतिक जगत की चीजें सक्रिय नहीं रहती हैं। जैसे कि भौतिक जगत में शारीरिक झगड़े रहते हैं, मानसिक झगड़े रहते हैं, आध्यात्मिक झगड़े रहते हैं, परंतु आचरण की सभ्यता में ऐसा कुछ नहीं है। उसमें किसी प्रकार का विद्रोह, युद्ध, जंग का नामो निशान नहीं है। वहां पर ऊंच नीच, भेदभाव, जाति प्रथा आदि खत्म हो जाती है। ठीक है, वहां अमीर गरीब की पहचान नहीं होती है, क्योंकि आचरण का की सभ्यता का देश एकदम अलग है। ठीक है, तो यहां पर देखिएगा, शीर्षक का नाम आचरण की सभ्यता, सरदार पूर्ण सिंह। रेखांकित अंश की व्याख्या हमने बता दी। आचरण की सभ्यता का देश निराला क्यों है? क्योंकि उसमें शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक झगड़े नहीं है, वहां पर भेदभाव नहीं है। प्रकृति का नाम नहीं, आखिर ये कैसे हो सकता है? ठीक है, तो आप लिखिए, आप इसमें लिखिएगा कि जहां पर प्रकृति का अर्थ होता है स्वभाव, और जहां पर स्वभाव है वहां पर प्रकृति है, परंतु आचरण की सभ्यता में प्रकृति का नामो निशान नहीं है, प्रकृति की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि स्वभाव तो भौतिक जगत में होता है, वहां स्वभाव का कोई काम नहीं है। आचरण की सभ्यता के संसार में आने का क्या परिणाम होता है? तो जिस समय आचरण की सभ्यता संसार में आती है उस समय नीले आकाश से मनुष्य को वेद ध्वनि सुनाई देती है, नर नारी पुष्पवत खिल जाते हैं और एक प्रभात हो जाता है, एक नवीन सवेरा हो जाता है। संसार में यदि अनादि सनातन धर्म है तो वह है घुमक्कड़। अब ये कहां से लिया गया है? ये आप जानते हैं, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा है ना, राहुल सांकृत्यायन का।
तो अब बताइए, यहां पर आगे चलते हैं। आ, राहुल सांकृत्यायन का था तो घुमक्कड़ जिज्ञासा, तो संसार में यदि अनादि सनातन धर्म है तो वो घुमक्कड़ धर्म है। तो आज आ, जो कहते हैं कि क्या नाम है उनका, हम्म राहुल सांकृत्यायन जी कहते हैं कि संसार में अगर कोई प्राचीन सनातन धर्म है तो वह घुमक्कड़ी का धर्म है, यानी कि घुमक्कड़ी जीवन अनादिकाल से चला आ रहा है। यह कोई संकुचित अर्थात संकुचित संप्रदाय नहीं है, बल्कि यह एक विस्तृत संप्रदाय है। जिस तरह आकाश का विस्तार है उसी तरह इस घुमक्कड़ धर्म का भी विस्तार है और आकाश की तरह महान भी है। समुद्र की तरह ये धर्म जो है विशाल है। जिन धर्मों ने अधिक यश और महिमा प्राप्त की है केवल घुमक्कड़ धर्म के ही कारण। तो अगर घुमक्कड़ धर्म नहीं होता तो दुनिया का कोई भी धर्म नहीं फैलता। जैसे बौद्ध धर्म चाइना में कैसे पहुंचा? घुमक्कड़ी के कारण। प्रभु ईसा घुमक्कड़ थे, इसी कारण ईसा ने पूरी दुनिया को के कोने कोने में घुमक्कड़ी बनकर के घूम घूम करके संदेश दिया है ना। <clears throat> तो पाठ का नाम, लेखक का नाम बता दिया, रेखांकित अंश की व्याख्या कर दी। संसार को आदि घुमक्कड़ धर्म कौन सा है? आदि घुमक्कड़ धर्म कौन सा है संसार का, बताओ भैया। संसार का आदि घुमक्कड़ धर्म सनातन धर्म है। कौन सा है? सनातन धर्म है। ठीक है। लेखक ने घुमक्कड़ धर्म को किसके समान महान और विशाल बताया है? तो लेखक के अनुसार घुमक्कड़ धर्म कोई संकुचित संप्रदाय नहीं है, वो आकाश की तरह महान और समुद्र की तरह विशाल है। कुछ धर्मों ने यश और महिमा के कारण आ, कुछ धर्मों ने यश और महिमा किसके कारण प्राप्त की है? तो कुछ धर्मों ने यश और महिमा केवल घुमक्कड़ धर्म के कारण प्राप्त की है। हो गया कि साज चतुरंग सैन अंग में उमंग धारी, सरजा शिवाजी जंग जीतन चलत हैं। भूषण भनत नाद बिहद नगारन के, नदी नद मद गैबरन के रलत हैं। ऐल फैल खैल बैल खलक में गैल गैल गजन की ठैल पैल सैलो सलत हैं। तारा सो तरनी धूरी धारा सो लगत जिमी, धारा पर पारा पारा वारियों हलत हैं। थारा पर पारा पारा वारियों हलत हैं। निक सत म्यान ते मयूख प्रलय भानु कैसी, फारे तम तोम में गयंदन के जाल को। लाल छितिपाल छत्र साल महाबाहुबली, कहाँ लो बखान करो तेरी करवाल को। प्रतिभट कटक कटी लेके ते काटी काटी, काली कासी किलकी कले उदेत काल को। बहुत मस्त है।
भूषण जी की ये कविताएं, भूषण जी के छंद मुझे आनंदित कर देते हैं, उत्साहमग्न कर देते हैं और ओज भर देते हैं। तो आइए इसको समझते हैं। आ, वीर शिवाजी चतुरंगिणी सेना को संवार कर, चतुरंगिणी सेना में हाथी रथ पैदल, हाथी रथ पैदल और घुड़सवार होते हैं चतुरंगिणी सेना में, ठीक है। तो चार प्रकार की सेना शिवाजी के पास थी और वो जो है चारों प्रकार की सेना को संवार करके कहां चलते हैं, जंग को जीतने के लिए चलते हैं। अब भूषण भनत, भूषण भनत का अर्थ होता है महाकवि भूषण भनत माने कहते हैं कि नाद बिहद, बिहद मीन्स होता है विशाल, विशाल नगाड़ों के नाद के कारण, विशाल युद्ध के नगाड़ों की ध्वनि के कारण नदी नद मद गैवरन के रलत हैं। तो क्या होता है, विशाल हाथियों, सुनिए, विशाल नगाड़ों की विशाल बेहद ध्वनि के कारण नदी नद मद गैवरन के रलत हैं। इसका कहने का मतलब यह है कि हाथियों की कनपटी से बहने वाला मद, ठीक है, नदियां और नद, ठीक है, नदी नाले जिस तरह बहते हैं उसी तरह गैबरन मतलब होता है हाथियों के बह रहे हैं, क्या उसी तरह नदी नालों की तरह हाथियों के कान से मदजल प्रवाहित हो रहा है। यानी शिवाजी की सेना में मदमस्त हाथियों की विशाल संख्या थी और युद्ध से, युद्ध के लिए उत्तेजित होने के कारण हाथियों की कनपटी से अत्यधिक मद गिर रहा था, जो एकदम नदी नालों की तरह बह रहा था। और ऐल फैल खैल बैल खलक में गैल गैल, खलक मीन्स होता है दुनिया, ऐल फैल खैल बैल यानी खैल बैल माने खलबली मच गई, ऐल फैल मतलब चारों ओर सेना, विशाल सेना के चारों ओर फैल जाने के कारण दुनिया की गली गली में खलबली मच गई। और गजन की ठैल पैल, हाथियों की ठेल पेल से संपूर्ण सैल अर्थात पर्वत उखड़ने लगे। तारा सो तरनी, तरनी मीन्स होता है सूर्य, सूर्य जो है धूल के कारण <clears throat> धूरी धारा, धूल की धारा, धूल की धारा के कारण अर्थात धूल के धूल, अत्यधिक धूल उड़ने के कारण जो सूर्य है वो तारे की भांति दिखाई दे रहा है। थारा पर पारा पारावार यूं हलत है। और समुद्र पृथ्वी पर धमक के कारण इस तरह प्रतीत हो रहा है जैसे थाली में रखा हुआ पारा हिल रहा हो, ठीक है। तो रेखांकित अंश की व्याख्या बता दी। महाकवि भूषण है, शिवा शौर्य है, गजन की ठैल पैल सैल उसलत है में कौन सा अलंकार है, तो यहां पर आप जानते हैं अनुप्रास अलंकार है, है ना।
हाँ, इसमें अनुप्रास के साथ साथ अतिशयोक्ति अलंकार है, तो आप अतिशयोक्ति लिख लीजिए, अतिशयोक्ति ज्यादा बेहतर रहेगा। शिवाजी को किस उपाधि से विभूषित किया गया है और चतुरंगिणी सेना में कौन कौन थे? तो शिवाजी को सरजा, सरजा, सरजा शिवाजी को कहा गया है। और उनकी सेना में, चतुरंगिणी सेना में क्या क्या था तो ये बता दीजिएगा कि चतुरंगिणी सेना में पैदल, हाथी, घोड़े और रथ थे। ठीक, युद्ध के लिए शिवाजी के प्रस्थान के समय किसका मद किस प्रकार बह रहा है? तो युद्ध के समय प्रस्थान के समय जो हाथियों का मद है वो नदी नालों की तरह बह रहा है। ठीक है, समझ में आया कि ऐसी मूढ़ताया मन की, ऐसी मूढ़ताया मन की, परिहरि राम भगति सुर सरिता, आस करत ओस कन की हो। परिहरि राम भगति सुर सरिता, आस करत ओस कन की, ऐसी मूढ़ता या मन की, ऐसी मूढ़ता या मन की, ऐसी मूढ़ता या मन की। धूम समूह निरखी ज्यों चातक, त्रिषित जानी मति धन की, नहीं तह शीतल तान बारी तह, पुनि हानि होती लोचन की। ऐसी मूढ़ता या मन की, ऐसी मूढ़ता या मन की। ज्यों गच कांच विलोक सेन जड़, चाह छाह अपने तन की, हाँ चाह अपने तन की। टूटत अति आतुर आहार, बस छति बिसारी आनन की। ऐसी मूढ़ता या मन की। कहलो कहो कुचाल कृपा निधि, जानत हो गति मन की हो, जानत हो गति मन की। तुलसीदास प्रभु हरहु दुसह दुख, करहु लाज निज पन की। ऐसी मूढ़ता या मन की, ऐसी मूढ़ता या मन की। बहुत अच्छा भजन है, बहुत अच्छा पद है। तुलसीदास जी कहते हैं, यहां पर दीनता प्रदर्शित करते हुए श्री राम से अपने उद्धार की प्रार्थना करते हैं कि हमारी जो मन की जो है मूर्खता है। कहते हैं कि यह यह मन कुछ ऐसी मूर्खता कर रहा है, हे प्रभु श्री राम। तो श्री राम की परिहरि माने त्याग कर राम भगति सुर सरिता, राम की भक्ति रूपी देव नदी को त्याग कर ओस के कणों की आशा कर रहा है। समझिए, यानी श्री राम की भक्ति रूपी गंगा को त्याग कर विषय रूपी ओस के कणों की, ओस के बूंदों के द्वारा अपनी प्यास बुझाना चाहता है, ऐसी मूर्खता ये मन कर रहा है। और धूम समूह निरख ज्यों चातक, और इस प्रकार कर रहा है जैसे धुएं का समूह, निरख मीन्स होता है देखकर, धूम समूह धुएं के समूह को निरख माने देखकर, चातक पक्षी ज्यों माने जिस प्रकार, चातक भाई प्यासा होता है वो पानी तभी पीता है जब बादल बरसते हैं। त्रसित माने प्यासा, जानी मति घन की, घन माने होता है बादल, यहां धन नहीं घन है, ठीक है। तो जिस तरह, जिस तरह एक प्यासा पपीहा धुएं के गुब्बार को देखकर उसे मेघ समझ लेता है और पानी के लिए उसी की ओर टकटकी लगाकर देखने लगता है, तो फिर क्या होता है, नहिता शीतलता न बारी, न तो वहां पर शीतलता होती है, ठंडक होती है, न बारी अर्थात न जल होता है, और पुनि हानि होती लोचन की, बल्कि उस धुएं के कारण नेत्रों की और हानि ही होती है। इसी तरह कुछ हमारी, हमारा मन जो है मूर्खता कर रहा है। ज्यों गच कांच, जिस प्रकार कांच की दीवार, गच मीन्स दीवार कह सकते हैं, जिस प्रकार कांच की दीवार को बिलोक माने देखकर, सेन मीन्स होता है बाज, जड़, जड़ माने मूर्ख, छाह आपने तन की, अपने शरीर की छाया को उस शीशे में देखता है। जैसे शीशे की दीवार में मूर्ख बाज भूमि पर पड़ा पड़े कांच की दीवार में अपनी परछाई को देखकर उस प्रतिबिंब को अपना प्रतिद्वंदी समझता है, अपना शत्रु समझता है, और भूख के कारण क्या होता है, टूटत अति आतुर आहार बस, आहार बस अर्थात भोजन के लिए अत्यधिक व्याकुलता के कारण उस पर टूट पड़ता है। क्षति बिसारी आनन की, आनन माने अपने मुख की, क्षति माने हानि, बिसारी माने भुला करके, यानी वो फिर जाकर के उसी कांच के शीशे, कांच में जाकर के लड़ता है और वहां पर अपना प्रतिद्वंदी अपनी परछाई को झपटता है, जबकि वहां पर होता कांच में अपना ही प्रतिद्वंद दिखाई देता है, प्रतिबिंब, इसलिए अपने मुख की हानि बिसार करके वो जाकर के उसमें लड़ जाता है। इसी प्रकार की मूर्खता कुछ हमारा मन भी कर रहा है। कहलौ कहूं कुचाल कृपानिधि जानत हो गति मन की, हे कृपानिधि श्री राम आप तो हमारे मन की गति जानते हो, मैं इस मन की कुचाल कहां तक कहूं। तुलसीदास कहते हैं प्रभु हरहु दुसह दुख, यह असहनीय दुख आप हमारा हरण कर लो। करहु लाज निजपन की, अपने प्रण की लाज करो, अपनी प्रण की लाज रखो, क्योंकि आपने अपने भक्तों की उद्धार का प्रण जो रखा है उसका उस उसकी कुछ लाज रखो। तो रेखांकित अंश की व्याख्या कर दी। कवि का नाम तुलसीदास है और कविता कहां से, विनय पत्रिका से ली गई है। राम भगत सुरसरिता में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। राम भक्ति रूपी सुर सुरसरिता रूपक अलंकार। तुलसीदास के अनुसार ये मन किस प्रकार की मूर्खता कर रहा है, तो समझिएगा।
तुलसीदास के अनुसार ये जो मन है ऐसी मूर्खता कर रहा है कि राम भक्ति रूपी गंगा को त्याग करके विषय रूपी ओश के कणों के द्वारा अपनी प्यास बुझाना चाहता है। अपने मन की मूर्खता को कवि ने किस प्रकार आ, का व्यवहार बताया है? तो कवि तुलसीदास के अनुसार उनके मन की मूर्खता का ऐसा व्यवहार बताया है जैसे प्यासा पपीहा धुएं के गुबार को देखकर उसे मेघ समझ लेता है और उसी की ओर टकटकी लगा के बैठ जाता है, परंतु वो धुआं आंखों में जाकर के उसके आंखों की हानि ही करता है। ठीक है, अब इस साहित्यिक परिचय मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीनों लिख लीजिए, ये आएंगे आएंगे आपकी PRE BOARD में, वार्षिक में वार्षिक में आएंगे जरूर। ठीक है, फिर बलिदान प्रायश्चित कहानी है, इसका सारांश आएगा, करा दिया है, आराम से पढ़ लीजिएगा, प्लेलिस्ट में है। फिर आपका नाटक है कुहासा किरण, आन का मान वगैरह वगैरह, तो ये भी करा देंगे अगर नहीं कराया होगा। सूतपुत्र है, राजमुकुट है। और फिर देखिएगा खंड खा आता है, खंड खा में आपका आ जाता है संस्कृत भाग। संस्कृत में दो गद्यांश मिलेंगे, दो पद्यांश मिलेंगे, दो गद्यांश और दो पद्यांश में से एक एक करना होगा। तो राष्ट्रभाषा हिंदी प्रचारे, और देखो इसमें अनुवाद अनुवाद के साथ साथ संदर्भ भी लिखना होगा, नहीं तो सात नंबर नहीं मिलेंगे। भैया ये प्रयागः पाठ से लिया गया है, प्रयागः नामक पाठ से लिया गया है। राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचार प्रसार में संलग्न हिंदी साहित्य सम्मेलनम अत्र स्थितम, यहीं पर स्थित है। ठीक है, अत्रैव च अनेक सहस्त्रई, और यहीं पर अनेक सहस्त्र अर्थात हजारों की संख्या में देश विदेश विद्यार्थी भी, देश विदेश से आए हुए विद्यार्थियों के द्वारा परिवृत्ता माने घिरा हुआ, विविध विद्या पारंगत ही, विविध विद्याओं में पारंगत, विद्वद वरेण्य ही, वरेण्य अर्थात श्रेष्ठ विद्वानों के द्वारा उपशोभित, चा माने और प्रयाग विश्वविद्यालय, प्रयागा विश्वविद्यालय, प्रयाग विश्वविद्यालय भरद्वाजस्य प्राचीन गुरुकुलस्य नवीनम रूपम यु शोभते, भरद्वाज के प्राचीन गुरुकुल का नवीन रूप की भांति, प्राचीन गुरुकुल के नवीन भांति रूप की भांति सुशोभित हो रहा है। स्वतंत्रे अस्मिन् भारते, इस स्वतंत्र भारत में प्रत्येकम नागरिकाणाम न्याय प्राप्ते अधिकारा घोषणाम इव कुर्वन्, स्वतंत्र भारत में, इस स्वतंत्र भारत में प्रत्येक नागरिक को न्याय प्राप्त का अधिकार है, ऐसी घोषणा करता हुआ उच्च न्यायालय अस्य नगरस्य प्रतिष्ठां वर्धयत, उच्च न्यायालय इस नगर की प्रतिष्ठा को बढ़ाता है। फिर आपको वो नहीं आता है तो ये करिए, अस्सैव कंदरासु, अस्सैव कंदरासु, इसकी इसी इसकी ही कंदराओं में तपस्यन्तः अनेका अनेके ऋषियो मुनयश्च पराम सिद्धिम प्राप्तवन्तः। अब ये कहां से लिया गया? ये हिमालय से लिया गया ना। हाँ, ये कहां से लिया गया? हिमालय से लिया गया कि इसी की कंदराओं में तपस्यन्तः, तपस्या करते हुए अनेक ऋषियों मुनयश्च पराम सिद्धिम प्राप्तवन्तः, अनेक ऋषियों और मुनियों ने क्या किया है? परम सिद्धि को प्राप्त किया है। अस्य सिद्धितम सिद्धिमत्वम विलोक्यैव, इसकी सिद्धिमत्ता को विलोक करके ही, देख करके ही, उपनहरे गिरणाम संगमे च नदीनाम धिया विप्रो अजायत इत्यादि कथयन्तः वैदिश वैदिकाः ऋषयः अस्य महत्त्वं स्वीकृतवन्तः। ठीक है, अस्यैव सिद्धिमन् सिद्धिमत्वं विलेख्यैव, मतलब इसकी सिद्धिमत्ता को देखकर ही, इसकी सिद्धिमत्ता को देखकर ही क्या कहा कि पर्वतों की गुफा में और नदियों के संगम में बुद्धि प्राप्त करने से ब्राह्मण का जन्म हुआ था। ठीक है, विप्रो अजायत इत्यादि कथयंता, इस प्रकार कहते हुए वैदिकाः ऋषयाः, वैदिक ऋषि, वैदिक ऋषियों ने अस्य महत्तम स्वीकृतवन्तः, इसके महत्व को स्वीकार किया है। पुराणेषु सर्वविधानां सिद्धीनां प्रदातुः शिवस्य स्थानम अस्यैव पर्वतस्य कैलास शिखरे स्वीकृतम अस्ति। यानी कि पुराणेषु अर्थात पुराणों में, सर्वविधानां माने समस्त प्रकार की, सिद्धि नाम प्रदातुः सिद्धियों को प्रदान करने वाले शिवस्य स्थानम शिव का स्थान अस्यैव पर्वतस्य कैलाश शिखरे स्वीकृतम अस्ति, इसकी इसके पर्वत इसी पर्वत के कैलाश शिखर को स्वीकार किया जाता है। अस्यैव प्रदेशेषु बद्रीनाथ केदारनाथ, इसी के इसी प्रदेश इसके ही प्रदेश में बद्रीनाथ केदारनाथ पशुपतिनाथ हरिद्वार ऋषिकेश वैष्णो देवी ज्वाला देवी प्रभृति माने इत्यादि तीर्थ स्थानानि सन्ति, तीर्थ स्थान है। अतएव पर्वतराजो अयम हिमालयः रक्षकतया, इसलिए पर्वतराज यह पर्वतराज हिमालय रक्षकतया पालकतया, रक्षकतया पालकतया मतलब रक्षक होने के कारण, पालक होने के कारण, सर्वोषधि भी रक्षक संरक्षकतया सारी औषधियों का संरक्षक होने के कारण, सर्वसिद्धि प्रदात्रया सभी सिद्धियों को प्रदान प्रदाता होने के कारण, भारतीयेषु जनेषु सुतराम समादृतः पर्वतराजः, भारतीय जनों के द्वारा अत्यधिक समादृत है ये पर्वतराज। ठीक है, फिर श्लोकों को देखिएगा, दो श्लोकों में से एक करिएगा तो वो मया च धर्मशास्त्राणि अधीतानि मरुस्थल्यां यथा वृष्टि सुधार्ते भोजनम तथा दरिद्रे दीयते दानम सफलम पांडुनंदनः मातृवत् परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत् आत्मवत्तु सर्वभूतेषु यः पश्यसि स पंडितः। पंडित कौन है इस श्लोक में बताया गया है। क्या बताया गया है कि पंडित कौन है भाई, बताइए।
कि मया च धर्मशास्त्राणि अधीतानि, मया च माने मेरे द्वारा, धर्मशास्त्राणि अधीत्यानि, मेरे द्वारा क्या हुआ है, मैंने धर्मशास्त्र पढ़े हैं। व्याघ्र ने क्या कहा? व्याघ्र ने कहा था लोभा पापस्य कारणम। ये कहां से श्लोक है? लोभा पापस्य कारणम। वो बाघ जो था उसने क्या कहा कि मया च धर्मशास्त्राणि अधीतानि, मैंने धर्मशास्त्रों को पढ़ा है। और फिर वो श्लोक सुनाता, कहता है कि मरुस्थल्याम यथा वृष्टि, मरुस्थल्याम यथा वृष्टि क्षुधार्ते भोजनम तथा दरिद्रे दीयते दानम सफलम पांडुनंदनः मातृवत् परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत् आत्मवत् सर्वभूतेषु यः पश्यसि स पंडितः। मरुस्थल्याम अर्थात मरुस्थल में, जिस प्रकार मरुस्थल में, रेगिस्तान में वृष्टि वर्षा और क्षुधार्ते भोजनम और भूख से पीड़ित को दिया गया भोजन सफल होता है, दरिद्रते दीयते दानम और दरिद्र को दिया गया दान सफल होता है। पांडुनंदनः, हे पांडुनंदन, हे पांडुनंदन युधिष्ठिर, जिस प्रकार मरुस्थल में वर्षा और भूखे को भोजन तथा दरिद्र को दिया गया दान सफल होता है, ठीक है, उसी प्रकार, अच्छा ऐसे देखिए, जिस प्रकार मरुस्थल में वर्षा और भूखे को दिया गया भोजन सफल होता है, उसी प्रकार दरिद्र को दिया गया दान सफल होता है। मातृवत परदारेषु, माता के समान दूसरों की स्त्री को, परद्रव्येषु लोष्ठवत, और दूसरे के धन को मिट्टी के ढेले के समान, आत्मवत पर सर्वभूतेषु, और फिर क्या है, संपूर्ण प्राणियों को अपने समान जो, यह माने जो देखता है, पश्यसि सह पंडिता, पश्यस माने देखता है, सह पंडिता वह पंडित है। जो दूसरों की स्त्री को माता के समान, दूसरे के धन को मिट्टी के डेले के समान और, और समस्त प्राणियों को अपने समान देखता है, सह पंडिता वही पंडित है, वही विद्वान है। फिर है सत्येन रक्षते धर्मो विद्या योगेन रक्षते मृजया रक्षते रूपम कुलम वृत्तेन रक्षते। सत्येन रक्षते धर्मो, सत्य से धर्म की रक्षा होती है। और ये कहां से लिया गया है? ये आपका लिया गया है सदाचारोपदेशः से, ठीक है, सदाचारोपदेशा से लिया गया है। सत्येन रक्षते धर्मो, सत्य से धर्म की रक्षा होती है, ठीक है। विद्या योगेन रक्षते, विद्या की रक्षा अभ्यास से होती है। मृजया माने होता है स्वच्छता से, रूपम, रूप की रक्षा स्वच्छता से होती है। कुलम वृत्तेन रक्षते, वृत्तेन माने होता है चरित्र से कुल की अर्थात वंश की रक्षा होती है। फिर है कुत्ते की मौत मारना, कुत्ते की मौत मरना, ठीक है, ये क्या है? मुहावरे और लोकोक्तियां हैं। तो कुत्ते की मौत मरना, बुरी तरह मरना, आग में घी डालना, क्रोध को और भड़काना, कूप मंडूक होना यानी कि अपने स्थानीय ज्ञान तक ही सीमित रहना, होई है वही जो राम रचि राखा, अर्थात भाग्य के आगे कुछ नहीं मिलता, ठीक है, होनी को कौन टाल सकता है। सिर माथे पर लेना, सिर माथे पर लेना का मतलब क्या है? आदर पूर्वक स्वीकार करना, ठीक है। फिर संधि विच्छेद आपका आएगा, उपेंद्र का उपधन इंद्र हो जाएगा, श्रीशः का श्रीधन ईशः हो जाएगा, दा वाला ऑप्शन। चंद्रोदय का चंद्रधन उदय हो जाएगा। फिर विभक्ति और वचन छांटना है। सरित्सु में सप्तमी विभक्ति बहुवचन का रूप है सरित्सु। हमने कहा जो सु लग जाए और शु लग जाए तो सप्तमी बहुवचन होता है। आत्मा, जो आत्मा है वो द्वितीया बहुवचन है। आत्मा आत्मानम आत्मना आत्मने, ये प्रथमा का एक वचन है, ठीक है। और फिर आपको शब्द युग्मों को सही करना है, इसके अर्थ लिखा निकाल के। गृह और ग्रह, गृह माने होता है घर, ग्रह माने नक्षत्र, तो आ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। जलज मीन्स होता है कमल और जलद मीन्स बादल, तो कमल और कमल और बादल, ये वाला सा ऑप्शन सही होगा। अधर का अर्थ नहीं है, तो अधर का अर्थ क्या होता है? है? अधर का अर्थ होता है बीच, अधर का होता है सुओठ, ठीक है, और अधर का अर्थ होता है शून्य, उन्माद नहीं होगा, ठीक है, उन्माद नहीं होगा, तो यहां पर ऑप्शन नंबर बा सही है। पद कहते हैं स्थान को, गीत को, छंद के चरण को, इन सभी को, इन सभी को कहते हैं पद, ठीक है। और निम्नलिखित वाक्यांश में से एक शब्द का पृथ्वी से संबंधित जो होता है वो पार्थिव होता है। आगे की बात पहले ही सोचने वाला होता है दूरदर्शी, ठीक है, दूरदर्शी। सही उत्तर छांटना है। मैं स्वामी जी का दर्शन करूंगा, नहीं, मैं स्वामी जी के दर्शन करूंगा, ठीक है, तो ये दा वाला ऑप्शन सही होगा। फिर शुद्ध वाक्य बनाना है। कामायनी एक उच्च कोटि का काव्य है, कामायनी एक उच्च कोटि का काव्य है। अब यहां पर नहीं, कामायनी उच्च कोटि का काव्य है, यहां पर ये सा सही होगा। श्रृंगार और शांत रस, श्लेष, उपमा, संदेह और चौपाई, सोरठा, ये सब छंद रस छंद अलंकार आएंगे। और ऋण हेतु आपका क्या हो जाएगा? ऋण हेतु पत्र, पत्र लेखन होगा तो ऋण हेतु हो जाएगा, और जिलाधिकारी को शिकायती पत्र है। फिर आप निबंध याद कर लीजिए, धरती की रक्षा, पर्यावरण सुरक्षा, मेरा प्रिय साहित्यकार, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, भारतीय किसान की समस्याएं, विज्ञान वरदान, सब बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आज का पेपर बस इतना ही था, और भी सब्जेक्ट के हम पेपर लाने वाले हैं, तो मॉडल पेपर्स आप सभी लोग तैयार करते रहिए और यहीं से आपका पूरा का पूरा एग्जाम क्लियर हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, बहुत सारी चीजें प्लेलिस्ट में फुल सिलेबस हिंदी का आपको मिल जाएगा। दो चार चीजें जो कम होंगी तो आप कमेंट कर दीजिएगा। धन्यवाद। इस पेपर को डाउनलोड करने के लिए model paper dot info पर चले जाइए, आप कहाँ जाएंगे, model paper dot info, ठीक है, इस पर जब जाएंगे तो आपको कक्षा ग्यारह का लिंक मिल जाएगी, डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा।